कहा गया है कि कथा कहाँ कराएं, ये प्रश्न किया गया, कथा कहाँ कराएं, तो कहा तीर्थे वापि वने वापि गृहे वा श्रवणं मतम विषाणा वसुधा यत्र कर्तव्यं तत्कथास्थलम। घर पर कथा कराएं उससे ज़्यादा दस गुना फल मंदिर के आसपास कथा कराने का है। मंदिर में कथा कराएं उससे और दस गुना ज़्यादा जो फल है वो तीर्थों में है। तीर्थों में कथा कराएं उससे तीर्थों में भी कोई मंदिर है वहाँ कथा कराएं तो उसका और ज़्यादा दस गुना फल है। गौशालाओं में कथा कराएं तो उसका और दस गुना ज़्यादा फल है। नदियों के किनारे कथा कराएं तो उसका और दस गुना ज़्यादा फल है। पहाड़ पर्वत के ऊपर कथा कराएं तो उसका और दस गुना ज़्यादा फल है। समुद्र के किनारे कथा कराएं तो उसका और ज़्यादा दस गुना फल है। लेकिन मैं आनंद के साथ कह रहा हूँ, जहाँ श्रोता को किसी भी प्रकार की कोई तकलीफ नहीं होती, जहाँ बैठ कर के कथा सुनने में मन लगता है, ऐसे स्थान पर कथा कराने का फल अनंत गुना अपने आप में हो जाता है। जहाँ लोगों को आने जाने में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत न हुए तो उसका बड़ा फल है। जो कथा के श्रोता को वाहन देता है, व्यवस्था करता है, ऊंट गाड़ी, इसमें तो ऊंट गाड़ी, बैल गाड़ी उस समय यही चलते होंगे, घोड़ा गाड़ी। लेकिन आज के समय में आप अपनी मोटरसाइकिल से आते हैं, खाली मोटरसाइकिल से मत आइए, तो उस पर दो दो तीन तीन बैठा के लाइए। यदि चार पहिए का वाहन भगवान ने आपको दिया है तो अपनी गाड़ियों से खूब श्रोताओं को ढो, दोपहर में भी लाओ, फिर शाम को भी, फिर आप देखिए आपकी कितनी बरकत होती है। तो तीर्थे वापी बने वापी गृहे वा श्रवणम मतम, जहाँ श्रोता बहुत आनंद के साथ कथा सुन सके, कथा स्थल का चुनाव ठीक से कीजिएगा। इसमें लिखा है विषाण वसुधा यत्र कर्तव्यम तत् कथा स्थलम। कथा की जो जगह है वो विशाल हो, जहाँ वाहन वाहन खड़ा करने में भी कोई दिक्कत न हो, लोगों को बैठने में भी कोई दिक्कत न हो। कभी कभी ऐसा लगता है कि कथा हमारी चबूतरे पर होगी तो पूरा पुण्य हमें ही मिलेगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप दुश्मन के खेत में भी कर, कथा कराओगे तो भी उसका संपूर्ण फल आपको ही प्राप्त होने वाला है। ऐसा है ही नहीं, कहीं लिखा ही नहीं है। कथा जो स्थल है वो पवित्र होना चाहिए। आसपास कट्टी खाना, ये सब चीज़, कसाईयों का स्थान, वो सब नहीं होना चाहिए। गंदगी, ये सब आसपास नहीं होना चाहिए। कथा स्थल ऐसी जगह पर जहाँ पर ये लगे कि हम किसी देव मंदिर में आए हैं, वहाँ का वातावरण बहुत सुखद हो। कथा शुरू होने से पहले धूप बत्तियाँ जला दी जाएं, अगर तगर जला दिया जाए तो वहाँ ऐसी खुशबू, इतनी सुगंधी, वहाँ का वातावरण कपूर जला करके, यज्ञ की आहुतियाँ, उसका धुआं करके वहाँ का वातावरण ठीक किया जाए। अब देखो हम यहाँ आते हैं, पहले उस यज्ञ में आहुतियाँ डाल करके, वहाँ पर हवन कुंड रखा हुआ है, कुछ घी की शाकिल की आहुतियाँ डाल के फिर अंदर प्रवेश करते हैं। ऐसा नहीं है कि बस इसमें लिखा है वही बोल दिया, उस नियम को हम उसका पालन करते हैं। इसमें लिखा है कि वहाँ का वातावरण बड़ा शुद्ध किया जाए, पवित्र किया जाए, लोगों को लगे कि हम एक धार्मिक स्थान पर आए हैं, जहाँ कथा हो रही है वहाँ गंजेड़ी भंगड़ी न रहे, शराब दारू वारू पीने वाले वहाँ न रहें। इस बात का आयोजक लोगों को बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए। वहाँ तो बड़ी स्वच्छता और बहुत पवित्रता होनी चाहिए। विषादा विशाला वसुधा यत्र कर्तव्यम तत्कथा स्थलम। कथा स्थल बड़ा पावन हो, बहुत पवित्र हो। शोधनम मार्जनम भूमि लेपनम धातु मंडनम। श्लोक पाँच हजार साल पुराना लिखा गया है, इसलिए इसमें लिखा है कि कथा स्थल पूरा गैया के गोबर से लिपाई कर दो। लेकिन समय बदला है, अब लिपाई तो नहीं हो सकती, तो उसके लिए ये सब बिछा हुआ है। तो वर्तमान हिसाब से यह व्यवस्था है, नहीं तो पहले की बात ऐसी थी, कथा स्थल को लिपवाया जाता था। फिर वर्णन किया गया है फल पुष्पादलई विश्वास्थान विराजिता। व्यासपीठ की पूजा के लिए फल फूल पत्तियाँ, पूजा में फूल की बड़ी महिमा है, तो वहाँ पर फूल पत्तियाँ, भागवत की कथाएं, तुलसी पत्र की कमी ना हो होवे, खूब हजार हजार तुलसी पत्तियाँ ग्रंथ के ऊपर चढ़ाइए। चतुर्दिक्षु ध्वजारोपे, कथा पांडाल के दसों दिशाओं में ध्वजाएं लगा दें। जो जो चीज़ें नहीं हैं उसको पूरा कर लें। कदली खंड मंडिता, व्यासपीठ के आसपास केले के पेड़ लगा दिए जाएं। जहाँ केले का पेड़ होता है वहाँ सत्यनारायण भगवान आके बैठ जाते हैं, और जहाँ सत्यनारायण भगवान आके बैठ जाएं वहाँ कार्य में कभी कोई कमी ही नहीं रह सकती। तो मुझे केले के पेड़ दिख नहीं रहे हैं, तो आप कल लगा दीजिए। तो यह बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और वर्णन किया कदली खंड मंडिता, केले के वृक्ष, तुलसी के गरुए, तुलसी के गमले लगाए जाए। तुलसी मैया जी बैठी हुई हैं इधर। फिर कहा उदम मुखो भवित वक्ता श्रोता वै प्रांगमुख तदा। जजमान का मुख है वो वक्ता के ठीक सामने होना चाहिए, बिल्कुल जैसे आप बैठे हैं ठीक बैठे हैं। तो जजमान का जो मुख है वो बिल्कुल वक्ता की नाक के बिल्कुल सीध में बिल्कुल हो, दोनों आमने सामने हों। वर्णन किया गया।